36 गड़ के मनवा कुर्मी में शत्रिय समाज के 75 में वार्षिक राज अदिवेशन का आयोजन हुआ इस अवसर पर प्रदेश के मुख्यमंत्री भूपेश मगेल ने विशेश तोर पर शरकत की समाज के वरिष्ट जनों एवं पदाधिकारियों ने मुख्यमंत्री का स्वागत भी किया इस ओरान मुख्यमंत्री ने कहा कि समाज के पुर्खों और विभूतियों ने केवल आजादी की लड़ाई ही नहीं की 36 गड राज निर्मान में भी महत्वपून भूमिका निभाई है उन्होंने शिक्षा क्रिशी सहकारिता के साथ साथ समाज सुधार जैसे उलेखनी एक शेत्रों में भी अपना बहु मुल्य योगदान दिया है मुख्यमंत्री ने कहा कि राज सरकार ने किसानों मजदूरों महिलाओं बच्चों एवं ग्रामीनों के साथ साथ नागरिकों की बहत्री के लिए कई निर्न लिये हैं धान की कीमत सबसे ज़्यादा 36 गड के किसानों को मिल रही है मुख्य मंत्री ने कहा कि एक दिसंबर से धान खरीद व्यवस्ति डंग से चल रही है धान खरीदी के लिए बारदाना की कमी नहीं होगी उन्होंने कहा कि किसी किसान के पंजिकृत रखबे में यदी कोई तुरूटी होगी तो उसे जाच कर सुधार किया जाएगा उन्होंने कहा कि ग्रामीन अर्थ व्यवस्ता में सुधार की दिशा में सुराजी गाओं योजना की शुरुवात की गई है गोधन याय योजना के अंतरगत दो रुपे प्रती किलो ग्राम की दर से गोबर खरीदी की जा रही है उन्होंने कहा कि खेत में पराली जलाने से धर्ती की उर्वरार शक्ती कम हो जाती है इसलिए पराली को ना जलाकर पराली से खाद बना सकते हैं इससे फसल का उत्पादन बढ़ेगा वही मुख्या मंत्री ने 36 गड मनवा कुर्मी शत्री समाज युवक युवती परिचोय पत्री का विमोचन किया मुख्या मंत्री ने ग्राम सिर्री में सामुदाइक भवन और नलजल योजना की घोशना की 36 गड से समाधा तही देश मानिक पुरी की रिपोर्ट गडिया मन के विकास और नती होई तो बन गए लेकिन लागबे नहीं करते हमार मन के राज आ रहा है नहीं हमर सांस्क्रितिक विकास होतरी से नहीं हमर आर्थिक विकास होतरी से अंकिन टीज़ लेकिन 18 साल बाद जब हमनमनके सारकारे था हमनल कि फ्रेफले लें कि ती जड़ी छूटी रहियो हारेली जब हरेली के शुत्ती करें तो सहर के आज अनुमान कहा है हरेली कहा ओ थे हरेली का का ते है लोगन दा समझ नहीं आ दी ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल इकन को फिलिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाल अगएट एंटर्पाइब